हेलो दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज मैं लेके आई हूँ आप लोगों के लिए बहुत ही आसान सी रेसिपी जो आप बिना मैदा और बिना आटा, सूजी, बेसन, चावल के आटा के बनाकर तैयार कर सकते हैं और बहुत ही आसान है। आप 10 से 15 मिनट में ये नाश्ता आपका बनकर तैयार हो जाएगा और बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा। झटपट आप बना सकते हैं बिना किसी झंझट के। तो दोस्तों, यहाँ पर मैंने भीगी हुई चने की दाल ली है आधा कप। आप देख सकते हैं दाल अच्छे से भीग गई है। आ, जब भी ये नाश्ता आप बनाएंगे तो आप तीन से चार घंटे के लिए भिगो देंगे, या फिर आपको सुबह नाश्ता बनाना है तो आप रात को ही भिगो दें इस दाल को। दाल को पीसने से पहले अच्छे से धो लेंगे ताकि कोई भी केमिकल या कलर हो वो निकल जाए। तो यहाँ पर मैंने लिया है हरा धनिया। हरे धनिया से बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। एक मैंने हरी मिर्च डाली है और थोड़ा सा मैंने अदरक डाला है, एक इंच का टुकड़ा बारीक बारीक काट लिया है। आधा कप पानी डालकर हम गाढ़ा पेस्ट बना लेंगे। पेस्ट को हम पतला नहीं करेंगे, गाढ़ा बनाएंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर पेस्ट बना लिया है, दाल को पीस लिया है। इस तरीके से गाढ़ा पीसना है दाल को। हम पेस्ट को एक बड़े से बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे ताकि हम अच्छे से मसाले मिक्स कर सकें। तो यहाँ पर हमने पेस्ट को ट्रांसफ़र कर लिया है। तो ग्रेट की हुई हम यहाँ पर गाजर डाल देंगे। मैंने आधी गाजर ली है और एक प्याज को बारीक काट कर डाला है। थोड़ी सी मैंने यहाँ पर हरी मिर्च डाली है, जो मोटी वाली हरी मिर्च होती है वो डाली। आप शिमला मिर्च डाल दें, क्योंकि मेरे पास शिमला मिर्च नहीं थी तो मैंने यहाँ पर मोटी वाली हरी मिर्च डाल दी है। अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, धनिया पाउडर डालेंगे एक चम्मच, थोड़ी सी हींग और आधा चम्मच चाट मसाला डालेंगे और आधा चम्मच डालेंगे हम साबुत जीरा। जीरे से बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। अच्छे से हम मसाले को मिक्स कर लेंगे पेस्ट में। तो दोस्तों, जो भी सब्जियां आपको पसंद हैं वो सब्जियां आप इस पेस्ट में डालकर और इस नाश्ते को बना सकते हैं। तो यहाँ पर हमने गैस को ऑन कर लिया है और पैन को हम गरम कर लेंगे। मीडियम गैस रखेंगे, गैस को तेज़ बिल्कुल नहीं करेंगे। अब मैंने लगा दिया है थोड़ा सा घी, इतना घी काफ़ी रहेगा। अब हम एक एक चम्मच भर के पेस्ट को तवे पर लगा देंगे। जैसे हम पैन केक बनाते हैं वैसे ही हमें बना लेना है। आप चाहे तो इनका साइज़ बड़ा कर सकते हैं, जैसे कि पराठा बनाते हैं ना, वैसे बड़ा रोटी की तरह हम बना सकते हैं। तो दोस्तों, तीन से चार जगह हम यहाँ पर नाश्ते को फैला देंगे अच्छे से। और आप चाहे तो जैसे कि बोला मैंने बड़े बड़े जैसे पराठे बनाते हैं वैसे भी बना सकते हैं। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर इसको ढक देना है ताकि जो भी वेजिटेबल्स पड़ी होंगी इसमें और जो हमारी जो दाल है वो अच्छे से पक जाए। तो हम इसे ढक कर पकाएंगे और गैस को कम रखेंगे और चेक करते रहेंगे बीच बीच में ताकि ये जले नहीं। तो दोनों साइड से हम अच्छे से धीरे धीरे सेकेंगे ताकि अंदर तक जो दाल और सब्जियां हैं वो बढ़िया तरीके से सिक जाएं। दोस्तों, एक तरफ से ये नाश्ता सिक गया है, आप देख सकते हैं। अब हम इसे पलट देंगे, पलट के दूसरे साइड से भी सेक लेंगे।
यह हल्का ब्राउन होने लग जाएगा, उसके बाद ही हम गैस को बंद करेंगे। दोनों तरफ़ से बढ़िया तरीके से ये नाश्ता सिक जाएगा तो खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। अगर थोड़ा सा भी कच्चा रह जाएगा तो खाने में अच्छा नहीं लगेगा। अब हम ऊपर से थोड़ा सा घी लगा देंगे। आप चाहे तो रिफाइंड ऑयल भी लगा सकते हैं, लेकिन देसी घी लगाएँगे तो ये नाश्ता और भी खाने में टेस्टी लगेगा। तो ये देखिए यहाँ पर एक तरफ़ से दोबारा से हम पलट देंगे और आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से ये नाश्ता सिक गया है दोनों साइडों से। गैस को हम कम ही रखेंगे, तेज़ गैस पर पकाएँगे ये नाश्ता तो ऊपर से तो सिक जाएगा, अंदर से कच्चा रह जाएगा। ये देखिए इस तरीके से हम धीरे धीरे इस नाश्ते को सेक कर तैयार कर देंगे। तो दोस्तों बिना आटा गूंदे और बिना किसी मेहनत के ये जो ना, जो नाश्ता है दोस्तों बनकर तैयार हो जाता है। इस नाश्ते को मैंने आप देख सकते हैं तीन से चार बार अच्छे से पलटते हुए सेक लिया है। इसी तरीके से दोस्तों इसको सेकना है। जब अच्छे से नाश्ता सिक जाएगा तो खाने में भी बहुत ही बढ़िया लगेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों बहुत ही अच्छे तरीके से ये नाश्ता सिक कर तैयार हो गया है और आप देख सकते हैं बहुत ही लाजवाब लग रहा है। तो दोस्तों ये हमारे मिनी पराठे बनकर तैयार हो गए हैं। दोस्तों हमारा ये दाल और सब्जियों से बना हुआ पराठा कैसा लगा आपको कमेंट करके ज़रूर बताना। और ये रेसिपी आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करें। ट्राई करने के बाद अगर आपको अच्छी लगे तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। तो यहाँ पर हमने नाश्ते को अच्छे से लगा दिया है और इस नाश्ते को आप दही, चटनी, सॉस के साथ खाइए, बहुत ही टेस्टी लगेगा। और ये नाश्ता बनाकर आप लंच में भी रख सकते हैं और चाय के साथ भी खा सकते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमारा जो नाश्ता है कितना खूबसूरत लग रहा है दिखने में और खाने में भी बहुत ही टेस्टी है। टेस्टी के साथ साथ ये हेल्दी भी है और आप देख सकते हैं कितना लाजवाब लग रहा है। तो यहाँ पर हम एक पराठे को खाकर देखते हैं कि कैसा बना है। तो ये दोस्तों बहुत ही टेस्टी बना है, आप लोग ज़रूर ट्राई करें ये रेसिपी। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। Thank you for watching.